सब्सक्राइब कीजिए the Excel academy channel को। क्वालिटी वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप बेहतरीन तैयारी कर सकें।
जिसने बोला कल उसका आज का दिन गया टल, जिसने बोला परसों तो उसके बीत गए बरसों, जिसने बोला आज उसी ने किया राज, उसी ने किया राज। दोस्तों, आपको यदि राज करना है तो आजकल का समय आज बोलने का भी नहीं है, अभी इसी वक्त इसी समय शुरू करना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं शिक्षण विधियों की एक और धमाकेदार शिक्षण विधि। इसमें एक नहीं हम चार शिक्षण विधियां पढ़ेंगे। तो कैसे पढ़ेंगे, चलिए शुरू करते हैं। देखो दोस्तों, हम पढ़ेंगे आगमन विधि और निगमन विधि। ये दोनों को हमने एक साथ इसलिए उठाया है कि ये दोनों एक दूसरे के विपरीत है, तो हम तुलना करके पढ़ेंगे। दोस्तों, यह भी एक शिक्षण विधि का एक बेहतरीन तरीका है। यदि हम कोई भी ऐसा कॉन्सेप्ट, कोई भी ऐसा टॉपिक जो या तो एक दूसरे के समान हो या एक दूसरे से विपरीत हो, तो उनको हमेशा साथ साथ पढ़ना चाहिए। इसीलिए मैंने जब पॉलिटी पढ़ाया तो राष्ट्रपति के साथ तुलना मैंने की किससे, राज्यपाल से, और जो महाधिवक्ता था उसकी महान्यायवादी से क्या की तुलना करके आपको पढ़ाया कि क्या अंतर है, क्या समानताएं हैं। कोई भी ऐसा टॉपिक आपको मिले, मैं आपको भी बताता हूं, जब आप खुद भी पढ़ें तो ऐसे दो टॉपिक को आप एक साथ उठाइए और दोनों में डिफरेंस करते हुए चलिए। अच्छा, इसमें यहां पे अंतर है, और वहीं से एग्जामिनर क्या करता है, क्वेश्चन को उठाता है, और जो नॉर्मल बच्चे होते हैं वो वहीं पे क्या हो जाते हैं, ढेर हो जाते हैं। तो आपको ढेर होना है या आपको उसी चीज को अपनी ताकत बनाना है, ये आपके ऊपर निर्भर है। मैं तो जब पढ़ाऊंगा तो आपको इसी स्टाइल से पढ़ाऊंगा कि जो जो सेम रहेगी उसको एक साथ उठाऊंगा, जहां जहां डिफरेंस हो सकता है वहां डिफरेंस करूंगा, कहां पे आपको फोकस ज्यादा करना है वहां पे आपको फोकस करने के लिए बोलूंगा। और साथ में मैं ये भी बोलूंगा कि आप जब भी मेरा लेक्चर देखें या हमारी पूरी टीम का जब भी लेक्चर देखें तो एक कॉपी और एक पेन लेके जरूर बैठें, या आप अपने मोबाइल में स्क्रीनशॉट लेने की आदत जरूर डालें। हम लोग कई बार बोल देते हैं लेकिन कई बार बोलना भूल जाते हैं कि आपको स्क्रीनशॉट लेना है। ये तो आपको अपने दिमाग को याद रखना है, आपके फायदे की बात आपको याद रखना है। तो चलिए शुरू करते हैं, ज्यादा समय खराब करने से पहले ही। दोस्तों, एक है आगमन विधि, एक है निगमन विधि। बहुत ही ध्यान से, बहुत ही धीरे से, अच्छे से दिमाग में बिठाते हुए चलिए, बहुत ज्यादा टफ नहीं है, लेकिन यहां से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी क्वेश्चन आने की संभावना बहुत बहुत ज्यादा है, 80 से 90% इस वाले वीडियो से आपको 1 से 2 क्वेश्चन जरूर मिलेगा, वो चाहे रीट लेवल 1 में हो या रीट लेवल 2 में, 101% इस वाले वीडियो से मेरे को ऐसी उम्मीद है कि क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा। तो इसको बहुत अच्छे से पढ़िए दोस्तों। आगमन विधि दी थी अरस्तु ने, निगमन विधि दी थी प्लेटो ने। दोनों बात को क्लियर कर लीजिए और आपको नोट्स बस इतना ही बनाना है। आगमन विधि अरस्तु, निगमन विधि प्लेटो। मैंने यहां पे लिखा है, आप पास में लिख लो, जैसे यहां पे लिख लो प्लेटो। जब आप पढ़ने बैठोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्या है। प्लेटो ने दी निगमन विधि, प्लेटो ने दी, ऐसा बड़ा सेंटेंस लिखने की जरूरत नहीं है। आपको सेंटेंस बहुत ही शॉर्ट एंड स्वीट्स बनाना है और आज से नए की अभी से शुरू करना है। समय किसी का इंतजार नहीं करता, समय बीतता जा रहा है और जो समय को वैल्यू देगा समय उसको कीमत देगा, और जो समय को खराब करेगा तो समय ही एक दिन उसको सिखा देगा कि मेरी ताकत कितनी है। तो समय की कीमत समझना आज से शुरू कर दीजिए, अब से शुरू कर दीजिए। और यदि आप पहले से समय की कीमत समझ रहे हैं तो आप बहुत ही समझदार इंसान हैं। आगे बढ़ते हैं। भाषा शिक्षण के लिए ये आगमन, अब देखो हम अंतर करेंगे, पहले आगमन विधि पढ़ लेते हैं, फिर निगमन विधि पढ़ेंगे। और आगमन विधि की दो उपविधियां हैं, उसको हम बाद में पढ़ेंगे, पहले हम पढ़ लेते हैं आगमन विधि। अब यहां पे हम बस इतना जान लेते हैं कि आगमन जो विधि है उसकी दो विधियां हैं, एक है प्रयोग विधि और एक है सहयोग विधि। प्रयोग विधि क्या है, सहयोग विधि क्या है, क्या इनका कोई दूसरा नाम भी है क्या, ये हम आगे पढ़ेंगे। और निगमन विधि के भी दो विधियां हैं, एक है पाठ्यपुस्तक विधि, एक है सूत्र विधि। तो आगमन विधि की भी दो विधियां हो गई, प्रयोग विधि और सहयोग विधि। वैसे ही निगमन विधि की भी दो विधियां हो गई, कौन सी, पाठ्यपुस्तक विधि और सूत्र विधि। सूत्र विधि क्या है, पाठ्यपुस्तक विधि क्या है, ये हम थोड़ी सी देर बाद में पढ़ेंगे। यहाँ पे टोटल 4 विधियां इस वीडियो में हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। यहां से 100% एक क्वेश्चन आपका आएगा, तो बहुत अच्छे से पढ़िए। अब दोस्तों जो ये आगमन विधि है और निगमन विधि है, दोनों एक दूसरे के क्या है, विपरीत है। लेकिन ये बात याद रखिए, दोनों ही विधियां व्याकरण को सिखाने के लिए है। यदि ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से व्याकरण को सिखाने वाली विधि नहीं है, तो उसमें न तो आगमन आएगी न तो निगमन आएगी। एक सपोज नीचे दे दिया ऑप्शन, भाषा संसर्ग विधि होती है, वो भी व्याकरण को सिखाती है। तो आगमन विधि भी सिखाती है, निगमन विधि भी सिखाती है, भाषा संसर्ग विधि भी सिखाती है, और कोई चौथा ऑप्शन होगा तो वो हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।
तो आपको बहुत अच्छे से सीखना है। दोनों ही विधियां क्या करती है, ये एक समानता है इनकी, क्या है, कहां समानता है, कहां पर अंतर है, दोनों बातों को समझना है हमारे को। आगमन विधि और निगमन विधि दोनों ही विधियां क्या है, व्याकरण को समझाती है, व्याकरण को सिखाती है, व्याकरण का क्या कराती है, हमारे को ज्ञान कराती है। व्याकरण के लिए विधियां हैं, कैसे भी बोलो बात एक ही है, इसका सीधा लिंक किससे है, व्याकरण से। तो आप जब नोट्स बनाओ तो आगमन विधि यहां पे सीधा लिख लो व्याकरण, बस इतना लिख लिया, ये नोट्स हो गया आपका। इतने छोटे नोट्स, केवल वो नोट्स आपको ही समझने हैं, आपके नोट्स किसी तीसरे के काम कभी नहीं आएंगे। आप भले बड़ा नोट्स बनाओ छोटा बनाओ, तो ऐसा नोट्स बनाओ जो आपके काम आए। अब आगे बढ़ते हैं, दो बात हो गई, यहां पे भी व्याकरण लिख लो या यहां पे एक ही बात है। आगे बढ़ते हैं, देखो हम दोनों में अंतर करते हुए पढ़ रहे हैं। आपको मेरा पढ़ाने का तरीका बिल्कुल विपरीत, बिल्कुल अलग होगा बाकी लोगों से, एकदम दोनों को साथ लेके हम चलेंगे। देखो भाषा शिक्षण के लिए सर्वोत्तम है कौन सी, दोनों ही। मैंने क्या बोला था, आगमन और निगमन दोनों ही किसको सिखा रही है, व्याकरण को। व्याकरण में क्या होते हैं, नियम होते हैं कि दीर्घ संधि के नियम क्या है, समास के नियम क्या है, प्रत्यय कैसे लगता है, उपसर्ग कैसे लगता है। तो भाषा शिक्षण यानी हिंदी की सर्वोत्तम विधियां हैं ये दोनों ही। इस बात को आपको याद रखना है। ये भाषा विज्ञान के सिद्धांतों व नियमों का निर्माण करती है। कौन करती है, आगमन विधि। कैसे करती है थोड़ा सा बाद में बताऊंगा। दोस्तों होता क्या है, आगमन विधि में हम बालकों को कोई भी सिद्धांत या नियम या कोई रूल्स जब पढ़ाते हैं, परिभाषा पढ़ाते हैं, तो उसको पढ़ाने से पहले उससे संबंधित उदाहरण पहले देते हैं। क्या देते हैं, सबसे पहले उसको उदाहरणों से समझाते हैं, उसके बाद उदाहरणों के माध्यम से हम नियम की ओर जाते हैं। जब पहले उदाहरण बच्चे को समझ में आ गया तो नियम को समझना बहुत आसान हो जाता है। तो ये वाली चीज छोटे बालकों को समझाना पड़ता है। छोटे बालकों को डायरेक्ट ही डेफिनेशन बता दी तो उसको समझ में नहीं आएगा। और निगमन विधि इसका जस्ट उल्टा है। उसमें क्या करते हैं, सिद्धांतों या नियमों को पहले बताया जाता है, नियमों को, सिद्धांतों को या परिभाषा को पहले बता दिया, फिर उस परिभाषा, नियम या सिद्धांत का क्या उदाहरण बन रहा है, तो नियम से उदाहरण की ओर जाते हैं हम निगमन विधि में। इसका उल्टा आगमन विधि में हम नियम, उदाहरण और से जाते हैं हम नियम या सिद्धांत की ओर। इसमें क्या है, नियम से उदाहरण की ओर, इसमें उदाहरण से नियम की ओर। तो देखो उदाहरण से नियम की ओर हम जा रहे हैं, ये हो गया हमारा उदाहरण। उदाहरण से हम नियम की ओर जाते हैं, उदाहरण के माध्यम से नियम को समझाने की कोशिश करते हैं। तो इसीलिए ये क्या है, विज्ञान के सिद्धांतों व नियमों का क्या कर रही है, निर्माण कर रही है। यानी निर्माण कहने का मतलब उसको नियम बनाने में, नियम को सिखाने में बहुत आसान है। कौन, आगमन विधि। इस बात को आपको याद रखना है। अब हम आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। देखो ये व्याकरण के लिए उपयोगी, मैंने बताया कि दोनों ही विधियां व्याकरण के लिए उपयोगी है। ये नियम से उदाहरण की ओर जाएगी, ये कैसे जाएगी, उसका उल्टा उदाहरण से नियम की ओर जाएगी। इस बात को आपको याद रखना है। अब देखो इसके गुण क्या है निगमन विधि के। निगमन कैसे जा रही है, नियम से उदाहरण। पहले हो गया नियम, प्रिंसिपल, सिद्धांत, कुछ भी, उससे एग्जाम्पल की ओर जा रही है। ये किसके लिए होगी, उच्च कक्षाओं व प्रतिभाशाली बालकों को रुचिकर लगेगी। कौन सी, निगमन विधि। प्रतिभाशाली बालक क्या होता है कि कोई भी डेफिनेशन है उसको फटाक से रट लेता है या सीख लेता है या समझ लेता है, कैसे भी बोलो। जब छोटी कक्षाओं की बात होती है तो समझने की उतनी शक्ति नहीं होती, वो रटता ही है। जब शुरू में हम पढ़ते थे तो एक स्टोरी नहीं आती थी, once upon a time crow, he was thirsty, he searching here and there, ऐसा क्या करते थे हम, उस कहानी को रटते थे। उसका मीनिंग क्या है कुछ पता नहीं था, सेंटेंस को रटते थे। पहली से दूसरी तीसरी कक्षाओं में ये हमारी हालत हुआ करती थी, तो वो सबकी होती है। तो प्रतिभाशाली जो बालक होगा वो क्या करेगा, उसको हूबहू रट लेगा, एक भी वर्ड उसमें से छोड़ेगा नहीं। लेकिन जो थोड़ा सा कमजोर छात्र होगा, जो थोड़ा सा मंद बुद्धि वाला छात्र होगा, उसके लिए ये रटना थोड़ा सा टफ हो जाएगा। उसके लिए ये वाली विधि काफी इंपॉर्टेंट है। उसको हिंदी में पहले कहानी बताएंगे कि एक कौवा था, कौवा घूम रहा था, वहां पे क्या हुआ, गर्मी का मौसम था, पानी नहीं मिला, वो इधर उधर खोजा, ऐसे। फिर उसको उसका इंग्लिश में ट्रांसलेट करके बताया, थोड़ा नियम की तरफ गया, ये नियम नहीं है लेकिन ट्रांसलेट करके बताया, तो उसको थोड़ा थोड़ा समझ में आएगा और कुछ कुछ लिखने की कोशिश करेगा। तो इसमें क्या होगा, पहले इतनी कहानी बताई फिर नियम की तरफ गए, तो इसमें क्या होगा, समय ज्यादा लगेगा। किसमें, आगमन विधि में। और इसमें समय क्या लगेगा, कम लगेगा। सीधे हम सिद्धांत से उदाहरण की तरफ फटाफट खत्म। तो इसमें क्या होगा, यदि पाठ्यक्रम जल्दी खत्म हो जाएगा। इसका क्या दोष है, इसका दोष है कि पाठ्यक्रम समय पर पूरा नहीं होता। देखो सभी चीजों को हम एकदम पूरा एकदम सारांश बना लो, मैं कभी दोष पढ़ाऊंगा, कभी गुण पढ़ाऊंगा, कभी कुछ कभी कुछ, लेकिन आपके दिमाग में 100% बैठेगा, ये मेरी गारंटी है। आप इसी हिसाब से पढ़े। अब देखो निगमन विधि से हमने क्या कर लिया, उच्च कक्षाओं के लिए। ये किसके लिए, पहले उदाहरण उसको पूरा कहानी बताना छोटे बच्चों के लिए। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि आगमन विधि निम्नलिखित कक्षाओं के लिए उपयोगी है, नीचे लिख दिया प्राथमिक कक्षाओं के लिए, उच्च प्राथमिक कक्षाओं के लिए, माध्यमिक स्तर या उच्च स्तर, तो आपको उसमें आंसर लिखना है प्राथमिक स्तर के लिए, यानी 1 से 5 के लिए ये आगमन विधि बेस्ट विधि है। सबसे पहले उदाहरण देना है, उदाहरण के बाद नियम की ओर जाना है, भले समय ज्यादा लगे, छोटे बालकों के लिए बहुत बहुत समय समय ही समय है। और निगमन विधि उच्च कक्षाओं के लिए आती है। यदि ऑप्शंस में आपको कंफ्यूज करने के लिए या थोड़ा घुमाने के लिए प्रतिभाशाली बालक दे, तो वो क्या करते हैं, कुछ प्रतिभाशाली बालक होते हैं वो ग्रहण इसको कर लेते हैं, रट लेते हैं। अब देखो ये क्या हो रहा है, पहले नियम फिर उदाहरण। तो पहले नियम सीखना है, मतलब छोटे बालकों के लिए तो उसको रटना पड़ेगा। तो ये क्या करती है, स्मरण शक्ति विकसित इसमें नहीं होती, रटने पर जोर दिया जाता है। ये इसका क्या है, दोष है। निगमन विधि, पहले नियम सीखना है मतलब उसको रटना पड़ेगा, तो ये क्या कर रही है, रटने पे जोर दे रही है। ये क्या कर रही है, ये चिंतन का विकास करती है, तर्क और चिंतन का विकास करती है, समस्या समाधान में सहायक, कम समय में समस्या को समाधान करती है। अभी इंपॉर्टेंट बात यह है, एक मनोवैज्ञानिक विधि है। और जो ये क्या होता है, पहले उदाहरण और फिर तो इसका ज्ञान दिया हुआ ज्ञान क्या होगा, स्थायी होगा। इसका जस्ट उल्टा है। ये क्या है, ए मनोवैज्ञानिक विधि है। कौन सी, निगमन विधि। आगमन विधि कैसी है, मनोवैज्ञानिक है। उल्टा है जस्ट, एक दूसरे का विपरीत है। तो जो बात इधर है वो उधर नहीं है, जो उधर है वो इसके विपरीत इधर है। ऐसा हमारे को सीखना है। अब देखो, नियम से उदाहरण की तो अज्ञात से ज्ञात की ओर। नियम वगैरह किसको पहले ज्ञात होते हैं, ज्ञात होता है क्या, वो अज्ञात होता है। अज्ञात से फिर उदाहरण, उदाहरण तो हमारे जो दैनिक लाइफ में जो होते हैं वहीं से हम उदाहरण उठाते हैं, तो वो चीजें बालकों को थोड़ी थोड़ी सी पता होती है, तो नियम को पता नहीं होता। तो अज्ञात से ज्ञात की ओर जाते हैं, सामान्य से विशिष्ट की ओर जाते हैं, सूक्ष्म से स्थूल की ओर जाते हैं, और अमूर्त से मूर्त की। अमूर्त क्या होता है, जिसके बारे में बच्चा जो सामने दिखता नहीं है। जैसे कोई नियम बताया कि गुरुत्वाकर्षण का नियम क्या है, छोटे बच्चे को हम पढ़ाएंगे तो वो गुरुत्वाकर्षण दिख रहा है क्या उसको? जैसे पेन गिर रहा है वो तो दिख रहा है, लेकिन पेन के पीछे कौन सा बल काम कर रहा है वो बल तो उसको दिख नहीं रहा। तो जो चीज हमारे को दिखती नहीं है और होती है उसको बोलते हैं अमूर्त। लेकिन जो फिजिकली सामने दिखती है, जैसे मैं बोलूं कि ये मार्कर कौन से कलर का है, कौन से कलर का है, तो फटाक से बता देगा बच्चा कि ये लाल कलर का है, रेड कलर का है। तो ये क्यों, ये क्या है, ये मूर्त है। जो चीज सामने आंखों में दिखती है वो होती है मूर्त। तो नियम तो दिखते नहीं है, नियम से उदाहरण, उदाहरण कुछ कुछ दिखाई देते हैं, जैसे भैंस का उदाहरण दिया, गाय का दिया कि गाय के चार पैर होते हैं, ये होते हैं, ऐसा जानवर होता है। पालतू पशु या जंगली पशु के बारे में हम छोटे बच्चों को पढ़ाएंगे, तो ये वाली चीज है। तो अमूर्त से मूर्त की ओर, जटिल से नियम क्या होते हैं, जटिल होते हैं, उदाहरण क्या होते हैं, सिंपल होते हैं, जटिल से सरल की ओर जाती है। सूत्र व नियमों से व्याकरण का ज्ञान क्या होता है, इसमें क्या होता है, निगमन विधि का दो पार्ट है, पाठ्य पुस्तक और सूत्र। सूत्र में क्या होता है, व्याकरण के सूत्र होते हैं। सूत्र व नियमों से ज्ञान में क्या होती है, वृद्धि होती है, लेकिन ये छोटे बालकों के लिए नहीं है, उच्च कक्षाओं के लिए है। ये बात हमने देखा। समस्या समाधान में इसमें कम समय लगेगा, इसमें ज्यादा समय लगेगा, मैंने पहले ही बताया। अब देखो आगे, इसमें क्या हो रहा था, सूत्र व नियमों से पहले नियम सीखा, फिर उसका तुरंत, तो इसमें समय क्या लगेगा, कम लगेगा। इसमें समय क्या होगा, ज्यादा लगेगा, क्योंकि पहले उदाहरण देंगे, पूरा बैकग्राउंड बनाएंगे, उसके बाद हम नियम पे जाएंगे, तो इसमें थोड़ा समय ज्यादा लगेगा, तो पाठ्यक्रम पूरा होने की थोड़ी सी दिक्कत होती है, समय पे पाठ्यक्रम पूरा नहीं होता। ये इसका दोष भी बोल सकते हैं, अच्छा ही बोल सकते हैं कि ज्यादा वक्त से कोई चीज आपको बार बार बोली जाए तो वो तुरंत याद हो जाती है। इसीलिए मैं जब पढ़ाता हूं तो एक ही चीज को कम से कम 2 बार, 3 बार, कभी कभी ऐसा होता है कि 4 से 5 बार भी मैं उसको रिपीट करता हूं। तो आप जब वीडियो देखेंगे मेरा, ये आपको बेहतरीन ढंग से मैं बता दूं, हमारा वीडियो 20 से 25 मिनट का होगा, लेकिन आपको सदा के लिए याद कराएगा, याद करने में बहुत आसानी होगी। और आप बुक लेके जब बैठोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि जाना पहचाना लग रहा है, ये तो कुछ कुछ चीजें लग रही है। आप पहली बार पढ़ोगे तब भी, और आप यदि एक्सपीरियंस्ड पर्सन है, 2-3 बार आपने तैयारी पहले कर ली है, तो आपका एकदम कंठस्थ हो जाएगा बहुत अच्छे से। अब देखते हैं आगे, तो समस्या समाधान में यह क्या, इसका क्या लगेगा, समय कम लगेगा, इसमें समय ज्यादा लगेगा। इसमें क्या था, पहले एग्जाम्पल दिया फिर उदाहरण की तरफ गए, तो इसका जो ज्ञान होगा वो क्या होगा, स्थायी ज्ञान होगा। जबकि इसका उल्टा क्या है, इसका ज्ञान क्या होगा, अस्थायी होगा। यह कौन सी विधि है, मनोवैज्ञानिक विधि है। यह कौन सी है, अमनोवैज्ञानिक विधि है। इस बात को भी आपको जरा याद रखना है। अब देखो जो आगमन विधि है, उदाहरण से नियम की ओर जा रहे हैं। जैसे देव प्लस आले, छोटे बच्चों को सिखा दिया, हिम प्लस आले हिमालय, देव प्लस आले देवाले, थोड़ी थोड़ी सिमिलर वाली बातें सिखा दी। पहले ये एग्जाम्पल दे दिया, फिर उसको बताया कि देखो यहाँ पे ए है, यहाँ पे आ है, ए प्लस आ मिलके बनता है आ। ये क्या होती है, ये दीर्घ संधि, ये ही बन गया उसका नियम। क्या बन गया, नियम। तो पहले उदाहरण बताया, फिर क्या बताया, नियम बताया। तो उदाहरण से नियम की ओर जाने वाली विधि कौन सी है, आगमन विधि है। उसका उल्टा क्या है, उधर नियम से जा रही है, उदाहरण की तरफ कौन जा रही है, निगमन विधि जा रही है। निगमन को किसने दिया था, प्लेटो ने। इसको किसने दिया, अरस्तु ने। दोनों ही क्या सिखा रही है, व्याकरण। यह है मनोवैज्ञानिक, यह है अमनोवैज्ञानिक। इसका ज्ञान क्या होगा, स्थायी होगा। इसका ज्ञान क्या होगा, अस्थायी होगा। आगे देखते हैं, इसमें समय क्या लगेगा, ज्यादा लगेगा। इसमें समय क्या लगेगा, कम लगेगा। ये कौन सी कक्षाओं के लिए, प्राथमिक कक्षाओं के लिए। ये उच्च कक्षाओं के लिए। निगमन विधि उच्च कक्षाओं के लिए उपयोगी है। अब आगे देखते हैं, मनोवैज्ञानिक स्थायी ज्ञान, तर्क चिंतन का विकास क्या होगा, ज्यादा होगा। पहले से ही जैसे ही यहां पे सोचेगा बच्चा, अरे यार यहां पे क्या हो रहा है, दे ए प्लस आ कैसे आ रहा है, तो यहां पे क्या होगा, तर्क व चिंतन का क्या होगा, विकास होगा। समस्या समाधान जल्दी से होगा। प्रारंभिक कक्षाओं के लिए उपयोगी, व्याकरण की श्रेष्ठ विधि, समय अधिक लगेगा, हमने जैसा बोला, पाठ्यक्रम कम समय पर पूरा होगा। प्रतिभाशाली बालकों को इसमें क्या रहेगी, नीरसता रहेगी, उसको एक बार में ही समझ आ जाता है।
प्रतिभाशाली बालकों को, तो उनको थोड़ा सा लगेगा यार कि यार टाइम ज्यादा लग रहा है। आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं लग रहा, मेरे को जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि समय ज्यादा लग रहा है कि नहीं लग रहा है। इसमें क्या होगा, समय कम लगेगा। तो यह हो गई हमारी आगमन और निगमन। अब हम जो निगमन विधि है उसकी पाठ्य पुस्तक और सूत्र विधि के बारे में देखते हैं। अब हम जो निगमन विधियों की दो विधियां थी, निगमन विधि इसकी दो विधियां थी, एक थी पाठ्य पुस्तक विधि, दूसरी थी सूत्र विधि, उनके बारे में जान लेते हैं। देखो पाठ्य पुस्तक विधि क्या है। देखो विद्यालयों में व्याकरण को पढ़ने के लिए पाठ्य पुस्तक होती है। उस पाठ्य पुस्तक में क्या नियम, सिद्धांत और परिभाषाएं दी होगी। नियम रटने पर जोर होगा, उदाहरण के माध्यम से नियम को स्पष्ट करने की कोशिश की जाएगी। देखो निगमन विधि क्या थी, अमनोवैज्ञानिक विधि थी। तो ये दोनों ही विधियां भी उसकी बेटियां हैं, तो ये दोनों भी क्या है, अमनोवैज्ञानिक है। जो दोनों वाला पोर्शन है वो मैंने बीच में रख दिया। दोनों एक जैसी ही है जो रटने पे ध्यान दे रही है। एक ऐसी है जो परिभाषाएं रटने पे ध्यान दे रही है, वो है पाठ्यपुस्तक विधि। एक ये भी रटने पे ध्यान दे रही है, ये छोटे छोटे सूत्र रटने पे ध्यान दे रही है, तो वो है सूत्र विधि। दोनों में हमारे को समानताएं करते हुए पढ़ना है, दोनों में अंतर करते हुए पढ़ना है। कहाँ पे अंतर है, एक में हम परिभाषाएं रट रहे हैं, एक में हम सूत्र रट रहे हैं। क्या रट रहे हैं, सूत्र। जिसमें सूत्र रट रहे हैं वो सूत्र विधि, जिसमें परिभाषाएं रट रहे हैं वो पाठ्यपुस्तक विधि। दोनों ही निगमन विधि की बेटियां हैं, ऐसा आप मान के चलो। निगमन विधि की दो बेटियां कौन है, पाठ्यपुस्तक विधि और सूत्र विधि। सूत्र विधि में आपको याद रखना है संस्कृत भाषा से ये आई है। कहां से आई है, संस्कृत भाषा से। पाणिनि ने अष्टाध्यायी बुक लिखी थी, वहां से इसको लिया गया है। ये वाली चीज एक बार पूछी गई है लेवल 1 के एग्जाम में, तो आपको इसको बहुत अच्छे से याद रखना है। सूत्र विधि, सूत्र कहां से आते हैं, संस्कृत से। संस्कृत में पाणिनि की अष्टाध्यायी बुक। आप सोशल साइंस में भी ये क्वेश्चन, सामाजिक में भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अष्टाध्यायी रचना किसकी है, पाणिनि की है। और ये सूत्र विधि भी क्या है, अमनोवैज्ञानिक विधि है। ये भी क्या है, अमनोवैज्ञानिक। ये निगमन खुद ये तो उसकी बेटियां भी क्या होगी, उसी जात की हुई ना। दोनों एक जैसी है, रटने पे जोर दिया जा रहा है। रटने पे जोर देंगे तो क्या होगी, अमनोवैज्ञानिक होगी। दूसरा, <clears throat> अब देखो पाठ्य पुस्तक में क्या दे दी, पाठ्य पुस्तक दे दी, व्याकरण होगी, उसमें नियम होंगे, परिभाषाएं होगी, सिद्धांत होंगे। उसको क्या किया जाएगा, रटाने की कोशिश की जाएगी, सिखाने की, नियम रटने पर जोर, उदाहरण के माध्यम से। फिर एक बार परिभाषा जब सिखा दी उसके बाद उदाहरण जब देंगे, ये क्या हो रही है, नियम से उदाहरण की तरफ चल रही है, नियम से उदाहरण, उदाहरण की तरफ जा रही है। तो यहां पे फिर उदाहरण के माध्यम से नियम को स्पष्ट करने की कोशिश की जाएगी। फिर जब नियम स्पष्ट होगा तो फिर अभ्यास प्रश्न हल करवाया जाएगा। भाषा का प्रयोग का अभ्यास इसमें नहीं होता है, इसमें प्रयोग कैसे करना है ये इसका एक दोष है बहुत बड़ा। और इसके और क्या दोष हो सकते हैं, मनोवैज्ञानिक तो है ही, उससे क्या होगा, शिक्षण कार्य बच्चे को नीरस लगेगा, अरोचक लगेगा और प्रभावहीन शिक्षण होगा इससे कि पहले नियम को रटा दिया फिर उदाहरण दे रहे हैं, तो ये इससे बच्चे को मजा नहीं आएगा। तो ये इसका एक दोष है और रटने पे जोर तो ये दोनों ही दे रही है। तो ये विधियां हो गई हमारी कौन कौन सी, आगमन विधि पढ़ ली हमने, निगमन विधि पढ़ ली, निगमन विधि की दोनों बेटियों को पढ़ लिया, कौन सी, पाठ्यपुस्तक विधि और सूत्र विधि। सूत्र विधि में आपको ये याद रखना है, दोनों को ही रटने पे जोर दे रही है, एक परिभाषा रटने पे जोर दे रही है, दूसरी सूत्र रटने पे जोर दे रही है। चलो अब हम देख लेते हैं, निगमन विधि की बेटियां तो हमने देख ली, अब हम आगमन विधि की दो बेटियां हैं, कौन कौन सी, प्रयोग विधि और सहायक विधि, उनको देख लेते हैं। दोस्तों अब हम आगमन की दो बेटियां हैं उनको पढ़ लेते हैं। देखो आगमन विधि कैसी थी, मनोवैज्ञानिक विधि थी, तो दोनों ही विधियां कैसी है, मनोवैज्ञानिक विधि है, इसकी बेटी है ना। उदाहरण से हम नियम की तरफ जा रहे हैं, किसमें, आगमन विधि में, और निगमन विधि में इसका उल्टा था, जैसा हमने पहले पढ़ा था। अब इसकी पहली विधि है प्रयोग विधि। प्रयोग नाम से ही है, प्रयोग करना, प्रयोग करके बच्चों को सिखाना। प्रयोग के माध्यम से कैसे, जैसे आगमन विधि कैसी है, उदाहरण से नियम। पहले उदाहरण बता दिया, जैसे उदाहरण बताया देव प्लस आले, क्या बताया, देव प्लस आले, सेम सेम ऐसे ही दे दिया, हिम प्लस आले, विद्या प्लस आले। ऐसे क्या हुआ, जो समान लक्षण वाले उदाहरण है उसके माध्यम से नियम को सिखाने की क्या की जाती है कोशिश, यानी प्रयोग करके बताया जाता है। व्याकरण पढ़ाते समय पहले उदाहरण फिर नियम सिखाया जाता है, विद्यार्थियों द्वारा नियम बनवाए जाते हैं। देखो ऐसे बहुत सारे उदाहरण हो गए, उन उदाहरणों के माध्यम से नियम कैसे बनेगा। जैसे देखो ये क्या होता है, ए प्लस आ बन के क्या हो गया आ, ये इसमें भी क्या हो रहा है, ए प्लस ए मिलके क्या बन गया आ, मिलके क्या बन गया आ। लेकिन इसमें क्या है, आ प्लस आ मिलके क्या बना आ, नियम बन गया। तो ये दीर्घ संधि का नियम भी है। जब हम संधि पढ़ेंगे तो मैं आपको बहुत अच्छे से पढ़ाऊंगा कि संधि क्या होती है, कैसे पढ़ना है, आपको याद कहाँ रखना है, कौन कौन से शब्द है जो विशेष रूप से आपको याद रखने हैं और संधि के नियम कैसे याद रखना है। संधि बहुत ही ईजी टॉपिक है और बहुत अच्छा टॉपिक है। संधि के माध्यम से जो प्रत्यय और उपसर्ग होते हैं, यदि हमारे को संधि का अच्छे से नॉलेज होगा तो हमारे न तो उपसर्ग गलत होंगे, न तो प्रत्यय गलत होंगे। विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, इनमें भी हमारे को आसानी रहती है जब ये संधि समास ये चीजें अच्छे से आती है ना तब। अब देखते हैं हम सहयोग विधि। देखो प्रयोग मतलब होता है उदाहरण के माध्यम से प्रयोग करके नियम को बच्चे को पढ़ाना, नाम से ही पता चल रहा है, बस इतना ही आपको याद रखना है।
सहयोग, देखो नाम से ही पता चल रहा है कि ये सहयोग करने वाली विधि है कि कोऑपरेट करने वाली विधि है। व्याकरण के नियम प्लस उदाहरण दोनों को एक साथ पढ़ाया जाता है, दोनों को साथ मिला के पढ़ाने की कोशिश की जाती है सहयोग विधि में। व्याकरण का ज्ञान प्रसंगों के माध्यम से, जैसे हम बुक पढ़ रहे हैं, पढ़ते पढ़ते ही आया कि सपोज काला, काला का विलोम शब्द होता है व्हाइट, सफेद, तो ये चीजें पढ़ते पढ़ते ही बता दिया। व्याकरण की अलग से बुक रखने की इसमें, व्याकरण की अलग से बुक रखने की इसमें जरूरत नहीं है। व्याकरण में पाठ्य पुस्तक को साथ साथ करके पढ़े, पाठ्य पुस्तक से ही व्याकरण को पढ़ा दिया जाता है। व्यवहारिक व्याकरण की शिक्षा इसमें दी जाती है, व्यवहारिक शिक्षा दी जाती है। व्याकरण की व्यवहारिक शिक्षा मतलब कैसे वो अप्लाई होती है। जैसे यहाँ पे हम व्यवहारिक शिक्षा ये नियम से बना रहे थे, प्रयोग करके दिखा रहे थे, वैसे उसमें व्यवहारिक दिए जाते हैं कि एक्चुअल में व्याकरण होती कहाँ पे, कहाँ पे लगती है। जैसे मात्रा नहीं होती, <clears throat> के में ए की मात्रा जोड़ा तो का हो गया, फिर के में ओ की मात्रा जोड़ा तो को हो गया। ऐसे इसमें व्यवहारिक शिक्षा देने की कोशिश की जाती है। समय थोड़ा सा अधिक लगता है, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, बहुत केवल नाम आपको याद रखना है। आगमन की दो बेटियां, एक है प्रयोग विधि, एक है सहयोग विधि। निगमन की भी दो बेटियां कौन, एक पाठ्य पुस्तक विधि, एक सूत्र विधि। पाठ्य पुस्तक विधि में है परिभाषाएं रटने पे जोर दिया जा रहा है, सूत्र विधि में सूत्र रटने पे जोर दिया जा रहा है। दोस्तों यह है हमारे वीडियो का अंत। यहाँ पे हम आगे वाले वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण जितनी भी शिक्षण विधियां हैं उनको पढ़ेंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा यह मेरे को कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो यदि आपको रियली अच्छा लगा तो आप लाइक करें, अदरवाइज नहीं करें। और आप इस चैनल पे बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा यदि आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।